Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज के चैप्टर में हम करने वाले हैं प्रिंसिपल्स ऑफ इंश्योरेंस और marketing and selling of insurance के बारे में। तो पहले डिस्क्रिप्शन करेंगे और उसके बाद करेंगे इसके क्वेश्चन आंसर्स। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले प्रिंसिपल्स ऑफ इंश्योरेंस के साथ। देखिए, जो प्रिंसिपल्स ऑफ इंश्योरेंस हैं ये हैं आपके सात प्रकार के प्रिंसिपल्स होते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये क्लियर होना चाहिए कि जो इंश्योरेंस है ये बेसिकली एक कॉन्ट्रैक्ट होता है बिटवीन टू पार्टीज़, जिनमें एक पार्टी होती है इंश्योरर, जिसे हम बीमाकर्ता भी कहते हैं, और दूसरी पार्टी होती है इंश्योर्ड, जिसे कि हम बीमित व्यक्ति भी कह देते हैं या फिर पॉलिसी होल्डर भी कह दिया जाता है। तो और ये जो कॉन्ट्रैक्ट होता है इंश्योरेंस का, ये इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 के अकॉर्डिंग बनाया जाता है। चलिए, अब ये जो कॉन्ट्रैक्ट बनता है इसमें सात प्रिंसिपल्स का बहुत बड़ा योगदान रहता है और उनमें जो सबसे पहला प्रिंसिपल है इसे कहा जाता है principle of utmost good faith, या फिर इसे अब्रीमा फाइड्स भी कहा जाता है। तो आपको ये याद रखना है। अब देखिए ये होता क्या है, ये जो प्रिंसिपल है principle of utmost good faith, इसका ये मतलब है कि जो ये कॉन्ट्रैक्ट है ये दो पार्टीज़ के बीच में है। अब दोनों ही पार्टीज़ मींस इंश्योरर और इंश्योर्ड, इन दोनों की ही ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है, एक दूसरे के प्रति ये ड्यूटी होती है कि जो नॉन फैक्ट्स हैं, मींस जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो एक दूसरे को बताई जाएं। तो बेसिकली इसे ही अब्रीमा फाइड्स या फिर ऑटमोस्ट गुड फेथ कहा जाता है। क्या है सिंपल ये कि इंश्योरर और इंश्योर्ड, इन दोनों की ही ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है और ड्यूटी है कि जो जो ज़रूरी जानकारियां हैं कॉन्ट्रैक्ट के रिगार्डिंग उनको सही तरह से और पूरी जो है एक दूसरे को बतानी चाहिए। अब हम बात करेंगे दूसरे प्रिंसिपल की, जिसका नाम है प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट। अब देखिए, जो प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट है इसका मतलब होता है कि जब ये कॉन्ट्रैक्ट बनता है, इंश्योरेंस का जो कॉन्ट्रैक्ट है उसमें एक फाइनेंशियल इंटरेस्ट होगा, किसका? इंश्योर्ड का। अब देखिए, अगर इंश्योर्ड का फाइनेंशियल इंटरेस्ट होगा तभी वो अपना ये कॉन्ट्रैक्ट करवाएगा। तो जो प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट है इसका मतलब है एक financial interest to the insured. अगले प्रिंसिपल का नाम है प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी। देखिए, प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी का मतलब है कि टूट फूट से सुरक्षा की गारंटी। मीन्स अगर जो इंश्योर्ड व्यक्ति है उसके साथ कुछ मिसहैपनिंग हो जाती है तो प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी ये अश्योर करता है कि उस समय इंश्योरर के द्वारा आपको फाइनेंशियल सपोर्ट जो है वो दी जाएगी।
इस प्रिंसिपल के हिसाब से इंश्योरर ये अश्योर करता है कि अगर जो भी लॉस होगा, जो एक्चुअल लॉस होगा, उसकी, उसे एज कंपनसेशन जो है इंश्योर्ड को दिया जाएगा। अब ये जो अमाउंट ऑफ एक्चुअल कंपनसेशन है, ये लिमिट रहता है अमाउंट अश्योर्ड या फिर लॉस, जो भी दोनों में से कम होगा वो वैल्यू जो है व्यक्ति को, मीन्स इंश्योर्ड व्यक्ति को दे दी जाती है। अब ये जो प्रिंसिपल है ये एप्लीकेबल रहता है फायर इंश्योरेंस में, मराइन इंश्योरेंस में, जनरल इंश्योरेंस, मीन्स ये सभी जो जनरल इंश्योरेंस रहती है उसके लिए ये एप्लीकेबल है। ये लाइफ इंश्योरेंस के लिए एप्लीकेबल नहीं है। अब अगला जो प्रिंसिपल है इसे कहा जाता है प्रिंसिपल ऑफ सब्रोगेशन। अब ये जो सब्रोगेशन का प्रिंसिपल है ये भी जो हमारी जनरल इंश्योरेंस रहती है उसके लिए एप्लीकेबल होता है। अब इस प्रिंसिपल में क्या है कि मान लीजिए जो इंश्योर्ड व्यक्ति है उसकी प्रॉपर्टी के साथ कुछ मिसहैपनिंग हो गई, तो उस समय जो इंश्योरर है उसने उसे क्लेम अकॉर्डिंगली जिस जो भी मिसहैपनिंग हुई थी उसके हिसाब से क्लेम दे दिया। अब ये जो ये प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल ऑफ सब्रोगेशन, ये ये कहता है कि कंपनसेशन मिलने के बाद जो वो डैमेज्ड प्रॉपर्टी है उस पर अब इंश्योरर का अधिकार हो जाता है। और ये जो प्रिंसिपल है ये एप्लीकेबल होगा उस डैमेज्ड प्रॉपर्टी पे अगर उसकी डैमेज होने के बाद भी अगर उसकी कोई वैल्यू बची हुई है तो ये जो प्रिंसिपल है उस पर एप्लीकेबल होगा। मीन्स सीधे शब्दों में ये प्रिंसिपल ये कहता है कि अगर किसी व्यक्ति की कोई प्रॉपर्टी, सपोज उसकी गाड़ी जो है वो डैमेज हो गई और उसने इंश्योरर से उसका जो भी क्लेम था वो ले लिया, अब वो जो गाड़ी बची है, मीन्स वो डैमेज्ड गाड़ी है, उस पर इंश्योरर मीन्स इंश्योरेंस कंपनी का अधिकार हो जाएगा। चलिए अब आपका जो पाँच नंबर का प्रिंसिपल है इसे कहा जाता है प्रिंसिपल ऑफ कंट्रीब्यूशन। ये प्रिंसिपल भी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटीज़ जितने भी रहते हैं उनके लिए एप्लीकेबल होता है। अब इस प्रिंसिपल में ये कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति है उसने एक प्रॉपर्टी की इंश्योरेंस जो है वो एक से ज़्यादा इंश्योरेंस कंपनी से करवाई हुई है और अगर उसकी प्रॉपर्टी के साथ कुछ मिसहैपनिंग हो जाती है तो उसे जो क्लेम मिलेगा, कंपनसेशन क्लेम मिलेगा, वो चाहे वो एक कंपनी से ले या एक से ज़्यादा कंपनी से ले, वो एक्चुअल लॉस के बराबर ही होगा। मीन्स ऐसा नहीं है कि उसने एक से ज़्यादा कंपनी से इंश्योरेंस करवाया हुआ था तो वो सभी कंपनी से जितना जितना लॉस हुआ है वो सारा सारा हर एक कंपनी से ले लेगा, ऐसा नहीं होगा। मीन्स जितना टोटल लॉस हुआ है वो चाहे एक इंश्योरर से उसे मिलेगा या एक से ज़्यादा से मिलेगा, पर वो मिलेगा उतना ही, एक्चुअल लॉस वाला जो अमाउंट है वही उसे मिलेगा। इसे प्रिंसिपल ऑफ कंट्रीब्यूशन कहा गया है। अब छः नंबर का जो प्रिंसिपल है इसे कहा जाता है principle of mitigation of loss. अब principle of mitigation of loss ये कहता है कि मान लीजिए किसी व्यक्ति ने अपनी प्रॉपर्टी की इंश्योरेंस करवा ली अब ये नहीं है कि वो अपनी प्रॉपर्टी के प्रति लापरवाह हो जाए, उसकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसकी ये ड्यूटी है कि अगर उसकी प्रॉपर्टी पर कोई ख़तरा है, कोई उसे लग रहा है कि इस सिचुएशन में उसके साथ कुछ प्रॉब्लम हो सकती है उसकी प्रॉपर्टी के साथ, तो उसने क्या करना है, उसने सारे स्टेप्स, नेसेसरी स्टेप्स लेने हैं ताकि लॉसेज को जो है कंट्रोल किया जा सके, कम किया जा सके। मीन्स ये नहीं है कि हमने अपनी गाड़ी की इंश्योरेंस करवा ली तो अब हम उसको लॉक लगाना छोड़ दें, ये नहीं होगा। तो principle of mitigation of loss ये कहता है। अब लास्ट जो सेवन्थ प्रिंसिपल है, सातवां प्रिंसिपल है, इसे कहा जाता है प्रिंसिपल ऑफ कॉज प्रॉक्सिमा या फिर प्रॉक्सिमेट कॉज, ये कह दिया जाता है, इस प्रिंसिपल का नाम है ये। अब इस प्रिंसिपल का ये मतलब होता है कि जब लॉस हो जाता है तो उस सिचुएशन में ये चेक करना कि अगर जो लॉस है वो एक से ज़्यादा कारणों से हुआ है, तो ये प्रिंसिपल ये कहता है कि ये चेक किया जाता है कि जो मेन कारण है, एग्जैक्ट कॉज भी हम कह सकते हैं या फिर ये कह सकते हैं कि ऐसा कॉज कौन सा है जिसकी वजह से ये लॉस हुआ है। मीन्स प्राइमरी कॉज आप कह सकते हैं या सबसे बड़ा कारण जिसकी वजह से वो लॉस हुआ है उसे प्रिंसिपल ऑफ प्रॉक्सिमेट कॉज कह दिया जाता है। तो ये तो सारे हो गए आपके सेवन प्रिंसिपल्स ऑफ इंश्योरेंस।
अब हम बात करेंगे मार्केटिंग यानी इंश्योरेंस के बारे में। देखिए, कोई भी फाइनेंशियल सर्विस इंडस्ट्री है उसकी सक्सेस डिपेंड करती है उसकी एक सक्सेसफुल सेल्स फोर्स पे। तो अगर हम इंश्योरेंस इंडस्ट्री की बात करें तो इसके जो मेन सक्सेसफुल फोर्स है सेल्स की, वो है इसके एजेंट्स और ब्रोकर। दूसरी तरफ अगर हम मार्केटिंग सिस्टम की बात करें तो मार्केटिंग सिस्टम का मतलब है अलग-अलग तरह के तरीके जिससे कि इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स को सेल किया जा सकता है और सेलिंग के इन तरीकों को डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम भी कहा जाता है। अब डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में चार पॉइंट्स दिए गए हैं जो कि इंश्योरेंस मार्केटिंग में यूज़ किए जाते हैं। सबसे पहला है पर्सनल सेलिंग सिस्टम। इस सिस्टम में जो इंश्योरेंस एजेंट है या फिर ब्रोकर है उसके अपने पर्सनल कॉन्टैक्ट्स रहते हैं, उसके पर्सनल रिलेशंस रहते हैं जिसकी हेल्प से वो इंश्योरेंस जो है वो सेल करता है। अगर सेकंड बात करते हैं वो है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। इसमें क्या है कि बहुत सारे इंश्योरर्स हैं जो कि कमर्शियल बैंक्स या फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का यूज़ करते हैं जिससे कि वो अपने इंश्योरेंस और एनुइटी प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग जो है वो कर सकते हैं।
थर्ड इसमें आ जाता है डायरेक्ट रिस्पॉन्स सिस्टम। अब डायरेक्ट रिस्पॉन्स सिस्टम जो है ये भी लाइफ और हेल्थ इंश्योरेंस के प्रोडक्ट्स जो है इसकी हेल्प से बेचे जाते हैं, जिसमें फेस टू फेस मीटिंग हो जाती है एजेंट के साथ, या फिर पोटेंशियल कस्टमर्स जो हैं उनको आप टीवी, रेडियो, मेल्स या न्यूज़पेपर के थ्रू भी अपने प्रोडक्ट्स के बारे में जानकारी प्रोवाइड करते हैं। और जो फोर्थ सिस्टम आ जाता है उसमें आ जाते हैं अदर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। अब इसमें आ जाता है वर्क साइट मार्केटिंग हो जाती है, स्टॉक ब्रोकर्स हो जाते हैं या फिर फाइनेंशियल प्लानर्स हो जाते हैं। अब हम बात करेंगे कि जो बैंक अश्योरेंस है उसके बारे में। देखिए, बैंक अश्योरेंस क्या है, ये एक ऐसा सिस्टम है जिसमें बैंक और इंश्योरेंस कंपनी इस तरह की एक अरेंजमेंट करती है या फिर पार्टनरशिप करते हैं, जिससे कि जो बैंक्स हैं वो अपने क्लाइंट्स को इंश्योरेंस सेल कर सकती है। तो इसे कहा जाता है बैंक इंश्योरेंस। नेक्स्ट हम बात करेंगे मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के बारे में। देखिए, जो इंश्योरेंस बिजनेस है या फिर अदर जो फाइनेंशियल सर्विसेज वाले बिजनेस रहते हैं, फाइनेंशियल बिजनेस रहते हैं, वहाँ पर जो मार्केटिंग स्ट्रेटजी है वो फोर पीज़ पर चलती है, जिनमें जो सबसे पहला पी है वो है प्रोडक्ट। प्रोडक्ट का मतलब है कि किस प्रकार का प्रोडक्ट जो है इंश्योरेंस कंपनी सेल कर रही है, मीन्स वो हेल्थ प्रोडक्ट बेच रही है, लाइफ प्रोडक्ट बेच रही है, या फिर और तरह के जो अलग-अलग तरह के जनरल इंश्योरेंस के प्रोडक्ट रहते हैं वो। तो पहला पी तो हो गया प्रोडक्ट। जो दूसरा पी है उसे कहा जाता है प्राइसिंग। अब प्राइसिंग जो है ये आ जाता है उस प्रोडक्ट की कॉस्ट के बारे में। अब अगर हम इंश्योरेंस बिजनेस में प्राइसिंग की बात करें तो इसमें तीन चीज़ें इंक्लूड हैं, premium charged against the policies, then interest charged और कमीशन चार्ज्ड। नेक्स्ट पी आ जाता है प्रमोशन। जो इंश्योरेंस सर्विसेज हैं वो डिपेंड करती हैं प्रमोशनल मेजर्स पर, मींस आप जो अपना प्रोडक्ट है उसको कितना प्रमोट कर रहे हैं, एडवर्टाइज उसको कितना कर रहे हैं, पब्लिसिटी उसकी कितनी हो रही है, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक उसके बारे में जो जानकारी है वो पहुँचे। और जो फोर्थ पी है वो है प्लेस। अब प्लेस का मतलब है कौन सी जगह चुनी जाए ताकि आप अपने जो पोटेंशियल कस्टमर्स हैं, टारगेटेड कस्टमर्स हैं, उन तक अपने प्रोडक्ट की जानकारी को पहुंचाया जा सके। चलिए अब हम करेंगे कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन आंसर्स। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, the principle of contribution implies that if same property is insured with more than one insurance company, then.
तो ऑप्शंस दी गई हैं, compensation can not be paid, compensation is paid by all the insurers, compensation is paid in full by all the insurers, compensation paid by all the insurers together can not exceed the actual loss suffered. अब देखिए, इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो प्रिंसिपल ऑफ कंट्रीब्यूशन है उसके हिसाब से अगर किसी व्यक्ति ने एक ही प्रॉपर्टी की इंश्योरेंस एक से ज़्यादा इंश्योरेंस कंपनी से करवाई है तो उस केस में क्या होगा। तो देखिए, जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया है, तो उस केस में क्या होगा कि जो कंपनसेशन है वो सभी इंश्योरर्स के द्वारा मिल सकती है, पर जो उसकी वैल्यू है वो एक्चुअल लॉस से ज़्यादा नहीं होगी। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आएगा option D. Now next question is meaning of Ebrima fides. तो आपको बताना है कि एब्रीमा फाइड्स का मीनिंग क्या होता है। तो एब्रीमा फाइड्स का मीनिंग चेक करते हैं। ऑप्शंस है good faith, utmost good faith, buyer beware and duty of disclosure. तो देखिए, जो एब्रीमा फाइड्स है उसका मीनिंग होता है ऑटमोस्ट गुड फेथ। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा option B. Moral hazards mean. देखिए, मॉरल हजार्ड जिसको कि हिंदी में कहा जाता है नैतिक जोखिम। तो अब आपको चार नीचे ऑप्शंस दी गई हैं और आपको चुनना है कि मॉरल हजार्ड आप किस कैटेगरी को या किस ऑप्शन को मानेंगे। तो ऑप्शंस दी गई हैं डिसऑनेस्टी और character defects in an individual, honesty and values in an individual, risk of religious beliefs and hazard of the property to be insured. देखिए, मॉरल हजार्ड का मतलब होता है नैतिक जोखिम। तो इसका जो बिल्कुल सही ऑप्शन बन रहा है वो ऑप्शन ए है, क्योंकि देखिए ऑप्शन ए में कहा गया है dishonesty and character defect in an individual. अगर कोई भी इंडिविजुअल डिसऑनेस्ट है, मीन्स ईमानदार नहीं है, बेईमान है, या फिर उसके करेक्टर में कोई डिफेक्ट है, कोई प्रॉब्लम है, तो ऐसी कैटेगरी को मॉरल हजार्ड माना जाता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा ऑप्शन ए। नाउ अगले क्वेश्चन में पूछा गया है dash means transfer of all rights and remedies with respect to subject matter of insurance from insured to insurer. अब आपको बताना है कि जो नीचे ऑप्शन दी गई हैं उनमें से क्या आएगा अगर जो आपका प्रोडक्ट है जिसकी इंश्योरेंस हुई थी उसके जो राइट्स हैं, उसका जो अधिकार है वो इंश्योर्ड से इंश्योरर के पास चला जाएगा। तो मीन्स आपको बताना है कि कौन सी ऐसी कंडीशन रहती है जिसमें जो प्रोडक्ट है उसके जो राइट्स हैं, उसका अधिकार है वो इंश्योरर के पास चला जाता है इंश्योर्ड से। तो ऑप्शंस हैं contribution, subrogation, legal hazard and risk pooling. तो देखिए, जैसे अभी हमने बात की, सब्रोगेशन उस प्रिंसिपल को कहा जाता है जहाँ पर इंश्योरेंस में अगर कंपनसेशन मिल जाने के बाद जो प्रॉपर्टी है, डैमेज प्रॉपर्टी है, उसके जो राइट्स हैं वो इंश्योर्ड से इंश्योरर के पास चले जाते हैं। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है for the purpose of insurance an asset must have dash. अब इस क्वेश्चन का मतलब है कि अगर किसी भी असेट की, किसी भी चीज़ की इंश्योरेंस करवानी है तो उसकी एक डैश होनी ज़रूरी है। तो ऑप्शंस दी गई हैं moral value, social value, international value and economical value. तो देखिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आएगा वो है इकोनॉमिकल वैल्यू। मीन्स अगर किसी भी वस्तु जिसकी आप इंश्योरेंस करवाना चाहते हैं उसकी कुछ इकोनॉमिकल वैल्यू है तभी उसकी इंश्योरेंस करवाई जा सकती है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है earthquake is an example of dash. आपको बताना है कि अर्थक्वेक जिसको कि हम भूकंप भी कहते हैं वो किसका एग्जाम्पल है, मीन्स वो किस प्रकार के रिस्क की कैटेगरी में आता है। ऑप्शन दी गई हैं catastrophic risk, dynamic risk, marginal risk and speculative risk. तो देखिए जो अर्थक्वेक है ये एक कैटास्ट्रॉफिक रिस्क की कैटेगरी में आता है। कैटास्ट्रॉफिक रिस्क होता है विनाशकारी, कोई भी ऐसा इवेंट जो विनाशकारी हो। तो जो अर्थक्वेक है ये आपका कैटास्ट्रॉफिक रिस्क की कैटेगरी में आएगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। अब अगला जो क्वेश्चन है इसमें कहा गया है रिस्क इंडिकेट्स डैश। आपको बताना है कि रिस्क जो है वो किसे इंडिकेट करता है। Fear of unknown, chance of loss, disturbance at public place and hazard. तो देखिए रिस्क इंडिकेट करता है चांस ऑफ लॉस को, तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। अब जो अगला क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है dash means spreading one's investment in different kinds of assets. अब देखिए कि अगर किसी के इन्वेस्टमेंट को अलग-अलग जगह पर आप अरेंज करें या फिर हम कह सकते हैं कि किसी के पैसे को अलग-अलग जगह पर इन्वेस्ट करने की जो प्रक्रिया रहती है उसे क्या कहा जाता है। ऑप्शंस हैं pooling, diversification, gambling and dynamic risk. तो देखिए अगर हम इन्वेस्टमेंट को अलग-अलग जगह पर अरेंज करें या पैसे को अलग-अलग जगह पर इन्वेस्ट करें तो उस प्रोसेस को डाइवर्सिफिकेशन कहा जाता है। तो राइट आंसर आएगा option B. Now next question is dash is a wrong statement made during negotiation of a contract. अगर हम किसी को कॉन्ट्रैक्ट के बारे में बता रहे हैं, जानकारी दे रहे हैं, तो गलत स्टेटमेंट देना उसे क्या कहा जाएगा। ऑप्शंस हैं misrepresentation, contribution, offer and representation. तो देखिए किसी को गलत जानकारी देना ड्यूरिंग the contract उस प्रोसेस को कहा जाता है मिस रिप्रेजेंटेशन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा ऑप्शन ए।
Now next question is dash involves pressure applied through criminal means. आपको बताना है कि अगर कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति पर आपराधिक तरीकों से दबाव डलवाता है तो उसे क्या कहा जाएगा। ऑप्शंस है फ्रॉड, अनड्यू इन्फ्लुएंस, कोरेजन और मिस्टेक। तो देखिए ऐसे वे को, इस तरीके को कहा जाता है कोरेजन। तो आपको याद रखना है, इसका आंसर आएगा option C coercion. Now next question is when it is essential for insurable interest to be present in the case of life insurance. आपको बताना है कि लाइफ इंश्योरेंस के केस में किस वक्त आप जानेंगे कि इस इंश्योरेंस पे क्या इंटरेस्ट मिलेगा। मीन्स इंश्योरेबल इंटरेस्ट की जो जानकारी है लाइफ इंश्योरेंस खरीदते वक्त आप किस वक्त पे जानेंगे। तो ऑप्शंस हैं at the time of taking out insurance, at the time of claim, insurable interest is not required in case of life insurance and either at the time of policy purchase और एट the time of claim. तो देखिए पहली ऑप्शन में कहा गया है कि इंश्योरेंस खरीदते वक्त, दूसरी ऑप्शन कह रही है क्लेम के समय, तीसरी कह रही है कि इंश्योरेबल इंटरेस्ट की लाइफ इंश्योरेंस में ज़रूरत ही नहीं होती, और जो चार नंबर की ऑप्शन है ये कह रही है कि या तो आप पॉलिसी खरीदते वक्त जान लें या फिर क्लेम के समय जान लें। तो देखिए लाइफ इंश्योरेंस में इंश्योरेबल इंटरेस्ट की जो जानकारी है उसे खरीदते हुए ही जाननी चाहिए। तो इस आंस-, इसका जो आंसर आएगा वो है option A. Now next question is find out the proximate cause for the death in the following scenario. अब देखिए नीचे एक आपको स्टोरी दी गई है छोटी सी, आपको उसमें पहले तो पढ़ना है फिर जानना है कि इस स्टोरी में जो बिल्कुल proximate cause means main cause of death क्या है। तो पहले तो स्टोरी पढ़ते हैं। Ajay falls off a horse and breaks his back. He lies there in a pool of water and contracts pneumonia. He is admitted to hospital and dies because of pneumonia. देखिए अजय जो था ये घोड़े से गिर गया जिसकी वजह से इसकी कमर टूट गई, और साथ ही एक तालाब था पानी का जिसमें वो गिर गया और उसे, अ, तालाब में गिरने की वजह से निमोनिया हो गया। उसके बाद उसे हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया और वहाँ पर निमोनिया की वजह से उसकी मृत्यु हो गई। तो अब इस कहानी में आपको जानना है कि अजय का जो प्रॉक्सिमेट कॉज फॉर डेथ है वो क्या होगा। तो ऑप्शंस हैं pneumonia, broken back, falling off a horse and surgery. तो देखिए इसमें जो प्रॉक्सिमेट कॉज है या फिर मेन कारण जो है, अ, डेथ का वो आएगा falling off a horse, option C. क्योंकि देखिए अगर वो घोड़े से ना गिरता तो वो पूल में ना गिरता, तालाब में ना गिरता, जिससे उसे निमोनिया ना होता और उससे, अ, उसकी डेथ ना होती। तो इसलिए जो प्रॉक्सिमेट कॉज बन रहा है वो बन रहा है option C, falling of a horse. Next question is following is not an insurance intermediary. नीचे ऑप्शंस दी गई हैं चार और आपको जानना है कि इनमें से कौन होगा जो कि एक बीमा मध्यस्थता की भूमिका में नहीं होगा। तो ऑप्शंस हैं corporate agent, share broker, insurance broker and insurance agent. देखिए इसमें जो शेयर ब्रोकर है वो इंश्योरेंस इंटरमीडिएटरी की भूमिका में नहीं आएगा, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। Now अगले क्वेश्चन में पूछा गया है कि बैंक अश्योरेंस का मतलब क्या होता है। तो देखिए बैंक अश्योरेंस जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया था कि ये एक टाई अप है बिटवीन बैंक्स और insurers to distribute insurance products to the banks customers, है ना। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा option B. What are the four P's that marketing literature speaks about. आपको बताना है कि अगर मार्केटिंग की बात करें तो उसमें फोर पीज क्या होंगे। देखिए जैसे अभी हमने बात की फोर पीज क्या क्या हैं, product, price, promotion and place. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C. Insurance density is dash. आपको बताना है कि इंश्योरेंस डेंसिटी से आप क्या समझते हैं। ऑप्शंस हैं life insurance premium, ratio of premium to income, premium per capita and coverage per capita. तो देखिए इंश्योरेंस डेंसिटी का मतलब होता है प्रीमियम पर कैपिटा, तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा option C. Classification of customers into various market segments having common features is known as. देखिए कस्टमर्स की जो क्लासिफिकेशन की जाती है अलग-अलग मार्केट सेगमेंट में और कॉमन फीचर्स को ध्यान में रखते हुए, तो उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है। ऑप्शंस हैं sales, segmentation, marketing and prospecting. तो देखिए जो क्लासिफिकेशन ऑफ कस्टमर्स रहती है अलग-अलग मार्केट सेगमेंट्स में, तो उसे सेगमेंटेशन कहा जाता है। तो राइट आंसर है option B. Prospecting in insurance sale is dash. आपको बताना है कि इंश्योरेंस बेचते वक्त जो प्रोस्पेक्टिंग शब्द आता है उसे क्या कहा जाता है। मीन्स प्रोस्पेक्टिंग का अर्थ आपको बताना है, मीनिंग बताना है। तो ऑप्शंस हैं gathering the names of people who may be interested in the insurance, preparing the list, uh, list of all the person in the city, enlisting the policy holders of the branch office and preparing list of all the agents in the neighbourhood. देखिए सीधी सी बात है, जो प्रोस्पेक्टिंग शब्द है इंश्योरेंस की सेल में, उसका मतलब होता है कि जो लोग आपसे इंश्योरेंस करवाने में इंटरेस्टेड हैं उनकी एक लिस्ट तैयार करना। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा option A, gathering the names of people who may be interested in the insurance. Now next question is which of the following is not a part of sales process. आपको बताना है कि सेल्स प्रोसेस में इनमें से जो नीचे ऑप्शंस दी गई हैं क्या नहीं आएगा? ऑप्शंस हैं prospecting, sales interview, loss assessment and closing. तो देखिए जो लॉस असेसमेंट है ये सेल्स प्रोसेस में नहीं आता है, क्योंकि सेल्स प्रोसेस में आता है प्रोस्पेक्टिंग, मीन्स उन लोगों के नाम इकट्ठे करना जो आपसे सामान खरीदने में या इंश्योरेंस खरीदने में इंटरेस्टेड हैं, सेल्स इंटरव्यू करना और जो डील है उसको क्लोज करना। पर जो लॉस असेसमेंट है वो सेल्स प्रोसेस में नहीं आता है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है option C. Need gap analysis involves finding about prospect. देखिए एक प्रोसेस होता है जिसे कहा जाता है नीड गैप एनालिसिस। अब आपको बताना है कि जब हम प्रोस्पेक्टिंग की बात करते हैं तो नीड गैप एनालिसिस क्या होगा। देखिए नीड गैप एनालिसिस का मतलब होता है कि ऐसी जगह ढूंढना जहाँ पर लोगों को इंश्योरेंस की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, मीन्स ऐसे एरियाज़ की सर्च करना, जानकारी प्राप्त करना जहाँ पर जो इंश्योरेंस खरीदने वाले लोग आपको ज़्यादा से ज़्यादा मिल जाएंगे। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो ऑप्शंस दी गई हैं उनमें चेक करते हैं क्या ऑप्शंस हमारे इससे मैच करती है। पहली ऑप्शन है identifying the areas where the prospect needs insurance protection, identifying the people to work as insurance agent, identifying how much assets a prospect has and identifying the poverty level of the prospects. तो देखिए नीड गैप एनालिसिस का मतलब है ऑप्शन ए, मीन्स ऐसे एरियाज की सर्च करना, ढूंढना जहां पर लोग जो हैं इंश्योरेंस प्रोटेक्शन खरीदना चाहते हैं। Option A is the right answer. Now जो अगला क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है insurance is a part of dash industry. Options है manufacturing, financial services, consumer goods and share market. तो देखिए जो इंश्योरेंस है ये फाइनेंशियल सर्विसेज की इंडस्ट्री है। राइट आंसर है option B. Next question is on the payment of loss salvage belongs to. देखिए लॉस की पेमेंट हो जाने के बाद, मींस क्लेम पेमेंट हो जाने के बाद जो सैल्वेज है, सैल्वेज मतलब जो टूटा फूटा सामान पीछे रह जाता है वो किसको बिलोंग करेगा? सर्वेयर, इंश्योर्ड, इंश्योरर या फिर लोकल अथॉरिटीज़। देखिए जैसे हमने पीछे पढ़ा प्रिंसिपल ऑफ सेब्रोगेशन के हिसाब से ये बिलोंग करेगा इंश्योरर को, तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C. Now next question is the principle of dash ensures that insured doesn't profit by insuring with multiple insurers. आपको बताना है कि वो कौन सा प्रिंसिपल है जिसके अकॉर्डिंग ये इंश्योर किया जाता है कि जो इंश्योर्ड है वो एक से ज़्यादा इंश्योरर्स से इंश्योरेंस करवा के प्रॉफिट नहीं अर्न कर सकता है। तो ऑप्शंस हैं सब्रोगेशन, कंट्रीब्यूशन, को इंश्योरेंस, इंडेमनिटी। तो देखिए ये हमने अभी बात की, ऐसे प्रिंसिपल को कहा जाता है प्रिंसिपल ऑफ कंट्रीब्यूशन। तो राइट आंसर है option B.
Next question is dash principle in insurance means maximum truth. Options हैं subrogation, causa proxima, insurable interest और एब्रीमा फाइट्स। तो देखिए जो एब्रीमा फाइट्स का प्रिंसिपल है ये इंश्योरेंस में मैक्सिमम ट्रूथ को रिप्रेजेंट करता है और इसे हम ऑटमोस्ट गुड फेथ का प्रिंसिपल भी कहते हैं। Dash principle means that insured is not entitled to make profit on his loss. आपको उस प्रिंसिपल का नाम बताना है जिसमें ये इंश्योर किया जाता है कि जो इंश्योर्ड है, जिसने बीमा करवाया हुआ है, वो लॉस के केस में प्रॉफिट नहीं बनाएगा। तो देखिए ऐसे प्रिंसिपल को कहा जाता है प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option C. Dash is a contract between two insurers, that is original insurer and another insurer. आपको उस कॉन्ट्रैक्ट का नाम बताना है जो दो इंश्योरर्स के बीच में होता है, मीन्स एक ओरिजिनल और दूसरे इंश्योरर के बीच में। ऑप्शंस हैं insurance, reinsurance, policy and premium. तो देखिए जब एक इंश्योरेंस कंपनी अपनी इंश्योरेंस दूसरी इंश्योरेंस कंपनी से करवाती है तो इस प्रोसेस को री इंश्योरेंस कहा जाता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। एक और बात याद रखेंगे कि री इंश्योरेंस को इंश्योरेंस ऑफ इंश्योरेंस भी कहा जाता है। अब हम करेंगे आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन जो है dash involves proportionate sharing of insurance among more than one insurer. अब इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर इंश्योरेंस को एक से ज़्यादा इंश्योरर्स के बीच में डिवाइड कर दिया जाए या प्रोपोर्शनेटली शेयर कर दिया जाए तो उसे क्या कहा जाता है। तो देखिए वैसे तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है को इंश्योरेंस, क्योंकि को इंश्योरेंस एक ऐसा मेथड है जहाँ पर जो रिस्क है उसे स्प्लिट कर दिया जाता है। तो राइट आंसर आएगा ऑप्शन सी। इसे मैं आपको एक एग्जांपल के हिसाब से समझाती हूँ। सपोज किसी ने हेल्थ इंश्योरेंस करवाई है और उसमें उसके रिस्क को स्प्लिट कर दिया गया है। स्प्लिट इस तरह से किया गया है कि 20% तो इंश्योर्ड खुद बियर करेगा, पर जो रिमेनिंग 80% है वो इंश्योरेंस कंपनी बियर करेगी। मीन्स रिस्क की स्प्लिटिंग कर दी गई है। तो मान लीजिए कि जो खर्चा आया वो आया दस हज़ार रुपये, उसमें से दो हज़ार रुपये तो इंश्योर्ड खुद देगा, पर जो बाकी की रकम है, बाकी का जो पैसा है 80% जो पैसा आएगा, मीन्स आठ हज़ार रुपये जो आएगा वो इंश्योरेंस कंपनी देगी। मीन्स रिस्क कवर को स्प्लिट करने के प्रोसेस को को इंश्योरेंस कहा जाता है। और लास्ट में आप लोगों के लिए एक बोनस क्वेश्चन भी है। क्वेश्चन है dash means restoring the victim of loss by payment, रिपेयर और रिप्लेसमेंट। आपको बताना है कि अगर किसी की कोई लॉस हो जाता है तो उसको रिस्टोर करना मीन्स उसको आ, मदद करना by way of payment, repair या फिर रिप्लेसमेंट, तो उस वे को क्या कहा जाता है? ऑप्शंस हैं प्रीमियम, डिक्लेरेशन, इंडेमनिटी और अश्योरेंस। इसका सही उत्तर मुझे जल्दी से कमेंट करके बताइए। Thanks for watching the video and best of luck.